और अब मद्यप्रदेश विधान सवा सत्र से जोड़ी बड़ी खबर मौनसून सत्र का आज दूसरा दिन है सदन में आज पेश होगा सप्लीमेंटरी बजट जी हाँ और इसी खवर पर जादा जुआनकारी के साथ हमारी सहयोगी सदफ हमें जुड़ गई है सदफ आज दूसरा दिन है सत्रका और सप्लीमेंटरी बजट लाया जाएगा आज मौनसुन सत्र का दूसरा दिन है और आज सदर में हंगामे होने के पूरे आसारे क्योंकि सरकार के तरफ से सप्लीमेंटरी बजट पेश किया जाएगा विकास कारियों के लिए बजट पेश किया जाएगा लेकिन इस बीच जो बारा संशोधन अलग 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 एक्ट हैं वो भी पेश किया जाएगा जिसको लेकर सदर में भारी हंगामा हो सकता है क्योंकि सरकार आज आपकारी एक्ट में संशोधन का विध्यक पेश करने वाली है इसके लावा अगर हम बात करें जो अवैद कोलोनिया थी उनको वैद करने का जो प्रस्ताव है वो भी पेश किया जाएगा आपकारी एक्ट की अगर हम बात करें तो देखिए आपकारी एक्ट के लिए सरकार एक कानून लाने जा रही है जिसके तहत जो भी अब जहरीली शराप का कारोबार करता है या बेचता पाया जाता है तो उसके उपर कड़ी कारवाई की जाएगी यानि कि सखत कानून बनाया जाएगा जैसे कि मृत्यू डंड दिया जाएगा या फिर उम्रकेत की सज़ा सुनाई जाएगी इसको लेकर सरक को एक बड़ी रहत मिलने जा रही है अगर हम विपक्ष की तरफ से बात करें तो विपक्ष आज आरक्षन का मुद्धा भी सदर में उठा सकता है जिसको लेकर हंगामे के पूरे आसार बने हुए हैं जी बिल्कुल सदफ और कल भी उस तरीके से देखने को मिला कल भी पूर उठाये जाएं सरकार उनका जवाब देगी लेकिन विपक्ष पूरी तरीके से सरकार को घेंड़ी की तयारी मैं है बिल्कुल देखे सरकार की तरफ से लगतार कहा जा रहा है कि हम हर मुद्दे पर चर्चा करने को तैयार है लेकिन जो विपक्ष उसका कहना है कि एक तो मौनसुन सत्र बहुत छोटा आयूजित किया गया है यानि कि चार्ट दिन का ये पूरा सत्र है जिन में से एक दिन कल बी करने का लिए हैं ऐकर आख वाब पर प्रभावत अलागों के जहां पर लोगों का काफी नुकसान हो गया है तो इनको भी लगतार मौाफ़सा देने की राहत पहूंचाने की वे पक्ष लगतार बात-OUTर कर रहा है तो यह त culturally क्वो अगे सरकार आज गेरते लेकिन आपको एक और बात बता दें कि जो बीजेपी है सरकार है उसने भी कल विधायक दलकी बैठक बुलाई थी जिसमें विपक्ष को जवाब देने के लिए रणनीती तैयार कर लिए यारी की दोनों ही तरफ से तैयारियां तेज हैं रणनीती बना ली गई है अब ये पू जी देखिए दोनों तरफ से रणनीती बना ली गई हैं लेकिन जो सदन में ही बात उठाई जाती है जनता के हक की बात करें या फिर जो भी मुद्दा होता है सदन में विपक्ष को एक बड़ा मौका मिलता है सरकार से सवाल पूछने का तो विपक्ष वही करता भी नजर आ रहा है क्योंकि हमने देखा है कोरोना काल में जितनी मौते हुई हैं विपक्ष लगतार घेरता आया है कि सरकार ने मौत के आंकड़े छुपा हैं कोरोना काल की बात करें या फिर हम बात करें जो बाड़ पर भावित अभी हम बात कर रहे ते लाकों की वहां पर लोगों को रहात पहुंचाई जाए महंगाई लगतार बढ़ रही है शुरू से ही विपक्ष ने से बड़ा मुद्दा बनाया है क्योंकि पैट्रोल डीजल के जो दाम है लगतार सौके पार चले गए हैं जिससे जंता पर महंगाई की मार पड़ रही है तो यह एक बड़ा मुद्दा है इसको हमने केंदर में भी देखने को मिला था राहूल गांदी में ने भी इसको लेकर प्रदर्शन किया ता साइकल चलाई थी यानि कि जो पैट्रोल डीजल के दाम है वो आसमान ठूते जा रहा है इसे को लेकर जो विपक्ष है अब सरकार को पूरा घेरता हुआ नजर आ कोरुना की जो आंकडे चुपाने का आरोप सरकार के उपर विपक्ष लगाता जा रहा है क्या ये भी मुद्दा आज सदन में उठ सकता है तो बिल्कुल देखिए विपक्ष कोई भी मुद्धा या विपक्ष कहें कोई भी चंस छोरदे नहीं वाला है क्योंकि चार दिन का यह सत्र था तीन दिन बच्छे वए हैं तो विपक्ष को पास अभी यही समय हैं जो वो सबी मुद्धे जो है सदन में उठा सकता है सरकार से जवाब मांग सकता है और सरकार पर हमला भी बोल सकता है तो आज कोरुना काल में जो मौत के आंकड़े छुपाए गाए हैं जिस तरह से आववस्थाएं देखने को मिलीं थी अस्पतालों में मरीजों की जान चली गई ऑक्सिजन की कमी एक बड़ा मुद्ध शुरू से ही कॉंग्रिस ने बनाया है हम उसके भी बात करें तो यह तमाम जो आववस्थाएं सरकार की तरफ से हुई थी जो विपक्ष का आरोफ है इसको लेकर भी आज सदन में हंगामे के पूरे हंगामे होने के पूरे आसार हैं जी बिल्कुल सदफ आप बने रहे हमारे साथ आगे भी आपसे खबरों में अपडेट लेंगे जी ढाराओं अपसे खबरों में अपसे हैं